प्रहार टाइम्स की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स। Bhiwandi शहर में तड़के सोमवार को जिलानी नामक इमारत गिर गई थी। अब इस इमारत गिरने के मामले में दो मनपा के अधिकारियों पर गाज गिरी है। ये दो मनपा अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है। इस इमारत का राहत बचाव कार्य अभी भी जारी है। एनडीआरएफ की टीम, दमकल विभाग और स्थानीय लोग राहत बचाव कार्य में लगे हुए हैं और मौतों का आंकड़ा भी बढ़कर अब 20 हो गया है। यानी कि इस हादसे में 20 लोगों ने अपनी जान गंवा दी है, जबकि 20 लोगों को जिंदा मलबे से निकाल लिया गया है, जिनमें से 10 पुरुष, 9 महिला, एक बच्चा शामिल है। उपचार हेतु इन्हें अस्पताल में भेज दिया गया है। मृतकों के परिजनों को maharashtra सरकार में मंत्री एकनाथ शिंदे ने 5 लाख रुपए आर्थिक मदद देने का ऐलान किया है। वहीं घायलों को बेहतर इलाज दिलाने का भरोसा भी दिलाया है। इमारत गिरने के मामले में मनपा के दो अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है। रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी जारी है, क्योंकि जो रास्ते हैं वो बेहद ही संकरित रास्ते हैं। मलबा हटाकर निकालने में काफ़ी परेशानी हो रही है। तंज गलियां होने की वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन में काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। मलबा हटाने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, मगर इसके बावजूद अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। मलबे में और भी लोगों के होने की आशंका जताई जा रही है और ये भी उम्मीद जताया जा रहा है कि आज रात तक ये रेस्क्यू ऑपरेशन ख़त्म कर दिया जाएगा। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए प्रहार टाइम्स।